इसका क्या सप्सक्राइब हो सकता है कि टाइब नहीं लासाइबस का थे पॉइंट हो जाता है और इसका हाइट भी शिर्जू से ज्यादा बड़ा हो जाएगा फाइप अंडर में पच्पन सौ में इमेल गाइज देखिए पर इस ती और यह को लगाइज है यह सिक्स थाज़न रुपेज किया उनली रूंसर आ गये हैं और साथ में हमारा साथ ही भी एक है नहीं आप भाग कर किसी नत्री के जुगाड तो गाड अगर पहुंच गये हैं तो यह जलंदर कैंट रेलिवेस्टेशन है यहां पर वर्ड्स ओके वेर्ड गुड सोजा यह रात हो गई पान-पान आप यहां सो ले तकते हो दूज मिल्क वेर का पीछे है वाकि एक बहुत अच्छी स देखाऊं मेरे पीछे हमारा है एस यह देख सकते हो तो आप इस तरह में को फॉलो करते हुए लेडी स्क्रीन लगी हुए तो यह आपको अपने सही डब्बे पर कहां आपका जुखना होता है डब्बा वह पर आपको ले जाएंगे तो चलते हैं वर्ण सर को फॉलो करते है तो आइस आगे हैं अभी होटल में और थोड़ा फ्रेश होकर दुस्तार सजा कर देन वी रड़ी पंजी गाइस कैसे हो आप होप यूद ग्रेट आप आज आगे हैं अलिगड़ यहां के क्या मशूर है ताले अलिगड़ का ताला बहुत-बहुत मशूर है वर्डवाइल ल अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ऐसा ही कुछ लुद्याने में वह एक अलग से शेहर के बार थोड़ी सिटी है वहां पर उन्होंने एक अलग कहलो की सब दिवीशन कहलो कलोनी कहलो और वहां पर वह सब और नेकिन बहुत बढ़ी आरेजमेंट जो सुनने को भी तक आया है वा है एक्जीबीशन वहां पर भी बहुत बड़ा है तो हमें यहां स्टेशन में कुछ लोगों से मिला इसका बारे बाता चला तो आपको कोशिच करते हैं कि वह उसका भी छोड़ा वाता वियू दे रहे हैं कि दूप काफी तीखी है यहां पर कुकि जलंदर के हिसाब से यहा पर चली जाए कोई लेट हो जाता है तो इस चीजें उपर नीचे हो सकती है दूसा आप ने क्या इसकी क्या दिमांड इसकी क्या दिमांड है तो यह आप कहलो कि हमेशा प्राइज क्वालिटी के उपर डिपेंड करता है यह बढ़ता रहता है चारे 40-50 तक भी आप ले जाओ इसके लावा कुछ और है इसके बास में जर्मन शिवर्ट की डबल कोट से में लाए वहां कैसे आपने कैसे किया थोड़ा सा कम है इसका तो यह आप मीडियम कोट कहेंगे इसे और यह रखो यह उंगलियों से उपर जा रहा है आप ऐसे नाप सकते हैं तो यह डबल कोट है बच्चा यह गाइज मैं आपको क्यों तुमारा चेक करा रहा हूं क्योंकि लास्ट टाइम कनाल सार में सार ने देसी टोटका बताया था है कि कैसे आप on the spot market में पपी को जर्ज कर सकते हो वैसी तो चोटे पपी को जर्ज करना almost impossible होता है लेकिन यह तरीका कमाल कहा है आप लोकेशन पहले कहा है आप सर में साहरन तुर्स हूं और ओल इंडे डिलिवरी मेरा काम है अपना कॉंटक नमबर मेरा कॉंटक नमबर है 8126 140492 इस पेशली में लेबराडोर जर्मन शेफर्ट गोल्डन डिवर और आपका डावर्मेंस और यह मैं एक और फिमेल लासा अप्स होगी फिमेस में लासा और शुट्जू में भी डेलिंग करता हूं लासा अप्सो का प्राइस कहां से चुरू होता है सर लासा अप्सो का दस बारहाजार का मेला और आटनोजार की फिमेल है कि सॉरी लासा अप्सो का थोड़ा जो आप फेस पॉइंटेड हो जाता है और इसका हाइट भी शिर्जू से ज्यादा बड़ा हो जाएगा यह मेरे पास परमिरेंस के बच्चे में भी सेल करता हूं जैसे किसी को कम रेट इसका क्या रेट इसका सिक्स थाउजन का मेल और फाइफ थाउजन की फिमेल तो सब से कम आज की मार्केट में रेट फीमेल में है पामिरेंट का रहें यह गोल्डे रिटीवर का बच्चा है आज हो गया है वन मंस का मान के चलते हैं इसकी क्या देमाड है यह 12,000 रुपे का इसका पर बता दिया प्राइस इसका मैंने बटादा आठ नो जा रुपे की फिमेल और दस बाराजार का में शिर्टू का मिल जाते हैं लासा यह अलिगर की मार्केट और जहनाब काफी दूर से आते हैं आपी मैनत करते हैं आज कोई भी नहीं हमारे लाव बस एक बश्या है हैं बच्चे अब मेरी बात चल दिया आपकी वीडियो से कि मुझे बच्चे देना है जोटा सा है हमारा इन लोगों की ज्यादा मैनत तो लब टूब गाइस देश में तो वीडियो बनाता रहूँगा अगर कि घर की रोजी रोटी मेरी एक आद दो मिनिट की वीडियो से च करते हैं यह पूरा बोड़ी लेंग्वेश में कि यह से मज़ितार बंदें कमाल एक और फिर दोबारा अपना लोकेशन और कॉंटेक सर मैं सारनपूर से बात कर रहा हूं मेरी लोकेशन सारनपूर में है और मेरा नमबर है 8126140492 और मेरा इंस्टाग्राम पर पेज है रिं पाड़ है सर यह 5500 5500 में पच्छ पंसों मेल गाइज देखिये पर इस ती और यह और यह पर बच्छा लिगर में गाइज आपको चार-पांच प्लार के घूम कर मिल रहा है आपकी लोकेशन सर लोकेशन हमारी सारनपूर है और यह भाई भी हमारे दोस्ते हैं कि आपने वीडियो बनाई है हम दोनों इखटा है सारनपूर से नंबर है हमारा 863094760 और जिस किसी भाई को कम प्राइज में पच्छी हमारे पास अविलेबल दाते हैं अलोवर इंडिया डिलिवरेबल दाते हैं हमारी इंके साथ चु को बाइस हैं है मैं प्राइस बैस अलोवर इंड लुक में भाई टोड़ए बादा प्रफार टोड़ों कर दो हैं है हैं मैं अब मुद्धा आए लाड़ए स्पेशल आए यह आट वाईस पेशल क्या नाम है आपका मुहम्मद सलमान इनको मुबारक पातो भाई यह तीन दीन ही इन्होंने नहीं यह रिक्षा यह रिक्षा निकाला है तो इन्होंने हमारा बहुत साथ दिया बहुत धन्यवाद जनाब